हेलो दोस्तों, मैं कंवल आप सबका स्वागत करता हूं आज के हमारे इस हिस्ट्री के टू मिनट में, जहां पर हम अपनी ब्रिटिश कंसोलिडेशन इंडिया सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करते हुए Montague Chelmsford reforms of 1919 को आगे कंटिन्यू करेंगे। लास्ट लेक्चर में हमने क्लियर किया था कि मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट प्रोविजंस थी और किस हिसाब से उसने एक बेडरॉक या फिर फाउंडेशन एस्टेब्लिश किया था आगे आने वाले सालों के डिसेंट्रलाइजेशन के दौर की तरफ। यहाँ पर हमने बात की थी कि सबसे पहले इनडायरेक्ट इलेक्शंस को इंट्रोड्यूस किया गया है कि इलेक्शंस जो कि अभी तक का नाम भी हमारे किसी भी लेजिस्लेशन के अंदर शामिल नहीं किया गया था, तो यहाँ पर इनडायरेक्ट इलेक्शंस को ऑफिशियली इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। दूसरे नंबर के ऊपर अगर हम बात करें तो प्रोविंसेस के अंदर नॉन ऑफिशियल मेजॉरिटी को भी अब इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। उसके अलावा अगर हम एडिशनल फीचर्स की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा नॉन ऑफिशियल मेंबर्स की एंट्री आपको देखने को मिलती है और उसके साथ साथ एक सिस्टम ऑफ इलेक्शंस को इंट्रोड्यूस किया जाता है जिसको हम डबली इनडायरेक्ट इलेक्शंस के नाम से जानते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने बात कर ली थी। On the other hand side इस 1909 से लेके 1919 साल 10 सालों के पीरियड की बात करें तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट जो डेवलपमेंट्स हैं वो भी हुई हैं। सबसे पहले तो अगर हम, हम बात करें तो वो है home rule league movement of of 1916। इसके तहत क्या है कि बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा हमारे इंडिया के अलग-अलग इलाकों में बहुत सारी होम रूल लीग मूवमेंट्स बनाई गई, जिन्होंने एक अपने यहाँ पर सरकार बनाने की कोशिश की कि हम अपने हिसाब से सरकार बनाएंगे और ब्रिटिशर्स के ऊपर दबाव डाला कि आप हमारे को एक पूर्ण स्वराज अगर नहीं दे सकते तो अकेला स्वराज दे दीजिए, जो कि आयरलैंड के ऊपर जिस तरह की मूवमेंट चल रही थी उसी के ऊपर बेस्ड था। अगर इन दोनों के द्वारा जो न्यूज़पेपर्स निकाली जा रही थी, मैं आशा करता हूँ वो तो आपको याद होंगी, जैसे कि तिलक जी के द्वारा मरहत्ता और केसरी निकाली गई थी और एनी बेसेंट के द्वारा Commonweal and New India newspaper निकाली गई थी। तो ये बेसिक चीज़ें जो आपको पक्का याद करनी है। तिलक जी की जो होम रूल लीग मूवमेंट है वो पहले शुरू हुई थी, इसमें बेरड़ वगैरह आदि बॉम्बे को छोड़ के आसपास के महाराष्ट्र के जितने भी इलाके हैं उसमें थे हम हमारे होम रूल लीग्स। उसके अलावा अगर हम एनी बेसेंट की बात करें तो बॉम्बे इंक्लूडिंग इंडिया के अंदर बाकी सारी जगहों के ऊपर इन्होंने अपने होम रूल लीग्स बनाई। तिलक जी के द्वारा पहले होम रूल लीग मूवमेंट को शुरू किया गया था और उसके बाद एनी बेसेंट ने स्टार्ट किया था। तो ये बेसिक कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो कि आपको होम रूल लीग मूवमेंट के द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था। तो उसके अलावा हम बात करें कि इस होम रूल लीग मूवमेंट की वजह से बहुत ज़्यादा दबाव पड़ता है ब्रिटिश सरकार के ऊपर कि अब ज़्यादा से ज़्यादा डिसेंट्रलाइजेशन हम इनको देनी पड़ेगी, क्योंकि जो इंडिया का नेशनल स्ट्रगल है वो बहुत ही ज़्यादा स्पीयरहेड हो चुका है।
फिर आप देखेंगे कि 1920 के अंदर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आएगा, जिसके चलते फिर 1935 के रिफॉर्म्स के अंदर और भी ज़्यादा आपको लैक्सिसिटी देख को, देखने को मिलेगी, जो डिसेंट्रलाइजेशन है वो देखने को मिलेगी। पर अगर हम 1919 के Montague Chelmsford रिफॉर्म्स की बात करें तो ये एक ऐसा रिफॉर्म था जिसके अंदर सबसे पहली बार preamble दिया गया था एक्ट को इंट्रोड्यूस करने से पहले कि हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, जिसकी वजह से हम ये पूरा एक्ट लेके आ रहे हैं, जिसकी वजह से हम ये रिफॉर्म्स लेके आ रहे हैं। जैसे ये, जैसे कि अगर हम आज के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो वहाँ पर भी आपको preamble देखने को मिलता है। तो अगर कल को आपको क्वेश्चन आए कि कौन सा ऐसा एक्ट था जिसके अंदर पहली बार preamble को इंट्रोड्यूस किया गया, तो उसका आंसर होगा Montagu Chelmsford reforms of 1919। उसके अलावा जो दूसरी खास बात है वो ये है कि इस एक्ट के तहत डायआर्की को इंट्रोड्यूस किया गया था, मतलब कि जो पावर्स हैं, जो लॉज हैं, जो सब्जेक्ट्स हैं, उनको डिवाइड कर दिया गया है between the central and the provincial legislator, और अलग-अलग गवर्नमेंट्स बनाई गई हैं, जैसे कि सेंटर के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट और प्रोविंसेस के अंदर प्रोविंशियल गवर्नमेंट, और उनके अंदर भी प्रॉपर लॉज की डिवीजन की गई है कि कौन सा बंदा किस हिसाब से लॉ बनाएगा। तो ये है डायआर्की का पूरा माहौल। उसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया था कि अगर हम 1909 के रिफॉर्म्स की बात करें तो यहाँ पर सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस को पूछने का अधिकार दे दिया गया था जितने भी नॉन ऑफिशियल मेंबर्स बैठे हैं हमारे वहाँ पर सेंट्रल या फिर प्रोविंशियल लेजिस्लेटर में। पर ये जो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन किसी ने भी पूछना है तो वही बंदा पूछ सकता है जिसने ओरिजिनल वो क्वेश्चन पूछा था। पर यहाँ पर आप देखेंगे कि इस एक्ट के अंदर इस पावर को और भी ज़्यादा एनहांस कर दिया गया। मैंने पिछली बार ये आपको डायग्राम भी बना के दिखाया था कि अगर ए ने बी से क्वेश्चन पूछा है और बी जब आके वापस जवाब देगा तो सिर्फ ए के पास ही सप्लीमेंट्री क्वेश्चन को आंसर, क्वेश्चन पूछने का दोबारा से अधिकार था 1909 के रिफॉर्म्स के अंदर। पर अब सी बंदा जो साथ में बैठा है वो भी इससे काउंटर क्वेश्चन कर सकता है। तो this privilege was extended to all the members of the house. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हम इस 1909 के Montague Chelmsford रिफॉर्म्स के अंदर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। So this act carried a preamble which laid down the basic principle on which reforms were to be carried. सिर्फ आप इतना ही याद रखेंगे कि हाँ 1909 में सबसे पहली बार preamble दिया गया था। अगर इसके प्रोविजंस की बात करें तो बहुत बेसिक प्रोविजंस है, बहुत जनरल प्रोविजंस है, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। फिर भी आपके लिए मैं एक बार पढ़ देता हूँ। That British Indian is to remain as an integral part of British Empire. Responsible government in British India is the objective of declared policy of the Parliament. Responsible government is possible to progressive reforms only, कि हम साल दर साल आपके लिए और ज़्यादा रिफॉर्म्स लेते आ, आते जाएंगे, आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। Then increasing association of India in every branch of administration, gradual development of the self-governing institutions, complete popular control so far as far as possible in the field of local government, and then the provincial governments to be in large measure independent of the government of India and to be responsible in some measure to popular representatives. तो ये वो बेडरॉक फाउंडेशन है जहां से हमारे को डायआर्की या फिर प्रोविंशियल ऑटोनॉमी देखने को मिलती है।
जो कि इस 1919 के Montague Chelmsford Reforms के अंदर दी गई थी। तो ये शुरू करते हैं। सबसे पहली प्रोविजन जो इंपॉर्टेंट है, जो कि उन्नीस सौ नौ उन्नीस के एक्ट के अंदर दी गई थी, वो है changes in the home government. इस एक्ट के तहत the secretary of state for India was now to be paid by the British exchequer and not out of the Indian revenue as had been the case since 1793। तो सबसे पहली बात, क्योंकि डिसेंट्रलाइजेशन का माहौल है, बहुत ज़्यादा हम अब इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन के बारे में जान चुके हैं कि किस हिसाब से जो ब्रिटिशर्स हैं वो हमारे इंडिया से पैसा लूट के ले, लेके जा रहे हैं। तो हमने ये देखा कि जो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट है वो तो ब्रिटिश क्राउन का रिप्रेजेंटेटिव है, तो हम उसको अपने यहाँ के एक्सचेकर से पैसा क्यों दें। तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए जब हमने ये प्रोटेस्ट किया तो यहाँ पर आपको चेंज देखने को मिलता है कि अब से उसकी जो तनख्वाह है, जो सैलरी है, it was to be paid out of the British accounts and not from the Indian accounts. तो सबसे पहली बात ये। उसके बाद अगर हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पूरे जो सिस्टम है, जो पूरा स्ट्रक्चर है, उसके अंदर बात करें तो वहाँ पर क्या-क्या चेंजेस किए गए। तो सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करेंगे। तो to implement the policy of increasing association of Indians, जैसे मैंने आपको करवाया कि सेवेंटी, अगर हम 1862 के एक्ट की बात करें तो ऑफिशियल मेंबर्स को इंट्रोड्यूस किया गया, 1892 के अंदर उसको इंक्रीज किया गया, फिर 1909 के अंदर उसको और ज़्यादा इंक्रीज किया गया, और यहाँ पर the eight members of the governor general executive council, three were to be the Indians. तो ये पहली बार हुआ कि पहले क्या था, सेंट्रल लेजिस्लेशन के अंदर एडिशनल मेंबर्स को बिठाया जाता था, पर जो गवर्नर जनरल का एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसमें कोई भी इंडियन मेंबर नहीं था। तो यहाँ पर आपको पहली बार देखने को मिलेगा कि डायरेक्ट एंट्री होगी इंडियन मेंबर्स की, that out of the eight members of the governor general executive council, three were to be the Indians. And then फिर हम अगर हम सेंट्रल लेजिस्लेटर की बात करें तो वहां पर जिस तरह से आज का हमारा सेंट्रल लेजिस्लेटर है कि एक लोकसभा है, एक राज्यसभा है, उन्हीं लाइंस के ऊपर आप देखेंगे उसकी जो बुनियाद है वो हमारे इंडिया में 1919 के रिफॉर्म्स के अंदर डाली गई। एक हमारे पास यहाँ पर देखने को मिलेगा Indian legislative assembly and then the council of states. तो एक तरह से bicameral legislation was established in India. तो आज का जो अगर आप इमेजिन करते हैं जो आज का हमारा स्ट्रक्चर है उसका जो बेडरॉक फाउंडेशन है वो कहाँ पर है, 1919 के इस रिफॉर्म्स के अंदर। तो यहाँ पर ये है लोकसभा एंड यहाँ पर हमारे पास है राज्यसभा। उसके बाद यहाँ पर नंबर्स दिए गए हैं कि किस जगह के ऊपर कितने मेंबर्स बैठेंगे, जैसे 145 members of whom 42 were to be nominated and 104 to be elected members. आपको नंबर याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपने इतना याद रखना है कि 1909 के रिफॉर्म्स के अंदर इनडायरेक्ट इलेक्शंस के कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया गया था। सबसे पहली बार इलेक्शन एज अ प्रोसेस कब इंट्रोड्यूस किया गया था, तो वो उसका आंसर है 1892 के रिफॉर्म्स। इंडायरेक्ट इलेक्शंस कब इंट्रोड्यूस किए गए थे, 1909 के रिफॉर्म्स के अंदर। और डायरेक्ट इलेक्शंस कब इंट्रोड्यूस किए गए हैं, so they are introduced in the 1919 reforms. तो देखिए एक प्रोसेस चल रहा है कि सबसे पहले इलेक्शन एज अ प्रोसेस, फिर indirect elections and then ultimately 1919 के अंदर डायरेक्ट इलेक्शंस का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। आपको ये नंबर रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतना ही आप याद रखेंगे। 1909 के अंदर मैंने आपको करवाया था कि मुस्लिम्स के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट का प्रोविजन डाल दिया गया है। अब उसी को आगे कंटिन्यू करते हुए यहाँ पर दो सीट सिखों के लिए भी साथ में रख दी जाएंगी। तो this reforms extended that separate electorate provision for Sikhs also. And जब आप, आप 1935 के रिफॉर्म्स के अंदर जाएंगे वहां पर आप देखेंगे कि वुमेन्स के लिए और भी क्लासेस के लिए इस सेपरेट इलेक्टोरेट को एक्सटेंड कर दिया जाएगा। तो देखिए एक सीरीज चल रही है, अगर आप सीरीज के हिसाब से चलेंगे तो आपको बहुत आसानी से याद हो जाएगा। So the method of indirect election as prevalent by the Act of 1909 was abolished and for the first time direct elections were introduced in India 1919 के रिफॉर्म्स के अंदर। देन ये है, यहाँ पर वही सेम चीज़ लिखी हुई है, वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी। The term of the assembly was fixed at 3 years, ये चीज़ आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, इससे इसको आप छोड़ सकते हैं। तो हमने लोकसभा की बात कर ली। अगर आप राज्यसभा की बात करें, यहाँ पर 60 मेंबर्स हैं, 26 of whom were to be nominated and then rest were to be elected, ये आपको कुछ भी याद करने की ज़रूरत नहीं है। अगर यहाँ पर आप देखेंगे राज्यसभा के अंदर एक इंपॉर्टेंट आपको प्रोविजन देखने को मिलती है, वो क्या है कि यहाँ पर जितने भी मेंबर्स हैं, एक तो उनको ऑनरेबल्स कहा जाएगा और उसके साथ साथ women were not allowed to become a member of the house. बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, ध्यान में रखिएगा। On the other hand side अगर हम लोकसभा की बात करते हैं तो वहाँ पर जो टर्म ऑफ द हाउस है वो 3 साल था एंड यहाँ पर यहाँ पर जो टर्म है वो है 5 साल, जो कि आज के हिसाब से सेम ही है। देन अदर चेंजेस की बात करते हैं। मैंने आपको पहले डायग्राम बना के दिखाया था कि 1909 तक जो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन को पूछने का अधिकार है वो किसको था, सिर्फ ओरिजिनल जिस बंदे ने वो क्वेश्चन पूछा था उसी को अधिकार था। अब अगर मेरा कोई साथी मेरे साथ बैठा है तो वो भी मेरे बिहाफ के ऊपर क्वेश्चन पूछ सकता है, या कोई एक्स वाई जेड बंदा हाउस के अंदर बैठा है तो वो भी अब सप्लीमेंट्री क्वेश्चन को पूछ सकेगा। So the right to ask supplementary question was extended to all the members of the legislature and since partial responsible government was introduced in the provinces, तो इसी हिसाब से आप देखेंगे कि लिस्ट को भी डिवाइड कर दिया जाएगा। पहले मान लीजिए कि पूरे इंडिया के लिए एक ही लिस्ट है, उसी के अंदर सारे सब्जेक्ट्स को लिखा गया है, क्योंकि सेंटर के अंदर जो सरकार बैठी है वही सारे जो कानून हैं, जो लॉज हैं वो बनाएगी। अब पावर्स को डिवाइड कर दिया गया है बिटवीन सेंटर एंड प्रोविंसेस, और प्रोविंसेस के अंदर प्रोविंशियल ऑटोनॉमी को एस्टेब्लिश कर दिया गया है। और अगर आपने किसी को आज़ादी देनी है तो आज़ादी देने का मतलब होता है कि उसके पास कुछ ऐसे एरियाज हैं जिनको लेके वो अपने हिसाब से लॉज बना सकता है, उसके ओवरहेड कोई बैठा नहीं है। तो उसी आज़ादी को प्रूव करने के लिए इन्होंने क्या किया, ये जो एक सेंट्रल लिस्ट थी उसको डिवाइड किया between the central list and the provincial list. तो आप देखेंगे कि अब प्रोविंसेस के पास अपने कुछ सर्टेन एरियाज हैं जिनके ऊपर वो अब लॉज बना सकते हैं।
तो under the act complete separation of source of revenue between the centre and provinces was made. अब देखिए, अगर आपने किन्हीं किसी एरियाज के ऊपर लॉज बनाने हैं, उन लॉज को जब आप बनाएंगे तो उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए रिसोर्सेज लगेंगे, और वो रिसोर्सेज कहाँ से आएंगे, पैसे से आएंगे उसको पूरा करने के लिए। तो जब आप पैसा चाहिए तो रेवेन्यू को भी उन्होंने डिवाइड किया between the centre and the provinces. तो then we have a power of certification procedure. अब देखिए, मान लीजिए आपने कोई रूल बना दिया, मैंने आपको बताया है कि सेंटर के अंदर एक लोकसभा है, एक राज्यसभा है, और क्योंकि यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा एडिशनल मेंबर बैठे हुए हैं तो हो सकता है कि कल को कोई ऐसा लॉ बन जाए जो कि ब्रिटिश सरकार के हिसाब से नहीं बना हुआ। तो इस पूरे एक्ट के अंदर इन्होंने एक चेक पॉइंट रखते हुए क्या किया कि गवर्नर जनरल के पास एक पावर ऑफ सर्टिफिकेशन दे दिया कि अगर कल को हम कोई एक्ट को या बिल को टेबल करें पार्लियामेंट के अंदर और सारे के सारे लोग उसको मानने से मना कर दें कि वो बिल को पास ही ना होने दें, तो गवर्नर जनरल के पास एक पावर दी गई कि ये जो एक्ट है, ये जो बिल है, ये बहुत ही ज़रूरी है in the terms of national security, और अगर आप इसको पास नहीं करेंगे तो मैं अपनी पावर जो कि है पावर ऑफ सर्टिफिकेशन का यूज़ करते हुए खुद ही इस बिल को पास कर दूंगा। तो आपके ऊपर ये लाइबिलिटी या फिर आपके ऊपर ये जोर है कि आपको इस बिल को पास करना ही पड़ेगा। On the other hand side आप मान लीजिए किसी पूरे लेजिस्लेशन ने, किसी हाउस ने उस बिल को पास कर दिया, पर ये जो बिल है वो ब्रिटिश सरकार के इंटरेस्ट के खिलाफ है, तो जो गवर्नर जनरल बैठा है वो इस बिल को फिर रद्द भी कर सकता है क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी के हिसाब से नहीं है। तो सिर्फ एक चेक पॉइंट बनाया गया है गवर्नर जनरल के पास ताकि किसी भी टाइम के ऊपर हाउस जो है वो हावी ना हो जाए ब्रिटिश सरकार के ऊपर। मीनिंग क्या है, एक बार इंग्लिश में भी पढ़ देता हूँ। Once the bill was refused by the legislator, जो कि गवर्नर जनरल के द्वारा टेबल किया गया है, he could certify a bill as essential for safety and in the interest of British India and secure its enactment. And also the Governor General could refuse his assent to the bill passed by the legislator, कि अगर उनको लगता है ये पास करवाना है तो वो करवा के ही रहेंगे। अगर कोई बिल पास होके आ गया और उनको नहीं मानना तो उनके पास हमेशा ही पावर ऑफ सर्टिफिकेशन है। देन प्रोविंशियल गवर्नमेंट की अगर हम बात करें तो उसमें क्या है, तो मैंने आपको यहाँ पर बताया कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी एस्टेब्लिश कर दी गई है, एक सर्टेन सब्जेक्ट्स यहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं फ्रॉम द सेंट्रल लिस्ट, जिनके ऊपर अभी अधिकार जमा सकते हैं। तो देखिए, पहले ये एक लिस्ट थी, उसको डिवाइड करते हुए एक सेंट्रल लिस्ट बनाई गई and on the other end side एक प्रोविंशियल लिस्ट बनाई गई। अब इसके अंदर भी आप देखेंगे कि फर्दर डिवीजन है, दो तरह के यहाँ पर आपको लॉस देखने को मिलेंगे। एक तो है ट्रांसफर्ड लिस्ट।
और दूसरी है रिजर्व्ड लिस्ट। ट्रांसफर लिस्ट का मतलब है कि governor general along with the members जो भी उस हाउस के अंदर बैठे हैं प्रोविंसेस के अंदर। जब मैं प्रोविंसेस की बात कर रहा हूँ तो ऑब्वियसली यहाँ पर अकेला गवर्नर है, गवर्नर जनरल तो पूरा इंडिया का है, सेंटर का है, तो उसको आप समझ जाइएगा। तो ट्रांसफर लिस्ट और रिजर्व लिस्ट है। रिजर्व लिस्ट एक ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो कि governor general along with his executive council वो ही उसके ऊपर रूल बनाएंगे, और जो हाउस है जो प्रोविंस के अंदर बैठा है उसकी उसमें कोई से नहीं है। एंड इस केस के अंदर जो भी members of the executive council हैं they are not accountable to the house. On the other hand side जब ट्रांसफर लिस्ट के ऊपर कोई भी रूल बनेगा so governor general along with his executive council is responsible to the house कि वो जो भी सजेशन आएंगे हाउस के द्वारा उनको वो सुनने पड़ेंगे, क्योंकि ये ट्रांसफर लिस्ट है कि ये ट्रांसफर किए गए हैं सब्जेक्ट, पर जितने भी ट्रांसफर हुए हैं उसमें से भी इन्होंने कुछ एरियाज को, कुछ सब्जेक्ट्स को रिजर्व रख लिया जहां पर सिर्फ गवर्नर और उसका एग्जीक्यूटिव काउंसिल ही उसके ऊपर रूल बनाएगा and they are not accountable to the house. जब मैं आगे इंग्लिश में एक्सप्लेन करूंगा तो वहां से आपको और ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। So provincial autonomy was introduced for the first time in India, ये मैं आपको बता चुका हूँ। एंड डेवोल्यूशन रूल्स के हिसाब से कुछ एरिया जैसे कि फाइनेंस, लेजिस्लेशन एंड एडमिनिस्ट्रेशन के हिसाब से इनके पास ऑटोनॉमी आई। तो ये सारा कुछ मैं आपको बता चुका हूँ। और मैंने आपको बताया कि डेवोल्यूशन जब करनी है तो रेवेन्यू को भी डिवाइड किया गया। अब जब रेवेन्यू को हम डिवाइड कर रहे हैं तो जो सेंट्रल लेजिस्लेशन के अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके एक्सचेकर को काफ़ी ज़्यादा धक्का लगा होगा, काफ़ी ज़्यादा कमी आई होगी, तो उसको वापस से पूरा करने के लिए प्रोविंसेस का एक बजट बनाया गया कि आपके अपने बजट में से आप हर साल कुछ पैसा हमारे को ट्रांसफ़र किया करोगे ताकि हमारी तिजोरी हमेशा ही भरी रहे। ये है financial devolution. So the loss of income to the center was compensated by the introduction of provincial contribution to the central government. बस इतना ही। The provinces were given near complete freedom in the preparation of provincial budgets. यहाँ पर जो मैंने आपको पहले बताया कि तीन दो तरह की अब आपके पास लिस्ट है, एक तो है central list and provincial list, और बाकी बचे कुछ जो इंपॉर्टेंट मुद्दे रह जाएंगे वो है residual powers which were vested in the governor general और उसके एग्जीक्यूटिव काउंसिल। ये जो क्वेश्चन है वो 2018-19 में आई गेस पूछा गया था प्रीलिम्स के अंदर कि अगर हम 1919 के रेजिडुअल पावर्स की बात करें तो उसकी अथॉरिटी किसके पास थी, तो चार ऑप्शंस थे, उसमें से एक ऑप्शन था गवर्नर जनरल, तो ये उसका आंसर है। However, the central control over the provincial legislature still remained and was carried out in two ways. तो देखिए, ऑल्दो उन्होंने पूरे पावर्स को ट्रांसफ़र कर दिया कि दो लिस्ट है, एक लिस्ट प्रोविंसेस के पास चले गई, पर ब्रिटिश सरकार इतनी तो बेवकूफ़ नहीं है कि हम सारे के सारे कुछ एरियाज़ को ट्रांसफ़र कर दें और कल को वो कुछ भी करते रहें, हम उनको कुछ ना कह सकें। तो यहाँ पर भी उन्होंने सर्टेन चेक्स एंड बैलेंसेस रखे, जैसे सेंटर के अंदर, सेंट्रल लेजिस्लेशन के अंदर उन्होंने वो पावर ऑफ सर्टिफिकेशन दिया था गवर्नर जनरल के पास। यहाँ पर जो भी एक्ट प्रोविंसेस के द्वारा बन के आएगा, सबसे पहले तो वो गवर्नर जनरल की मंजूरी के लिए आएगा और जब गवर्नर जनरल उसको मंजूरी दे देगा तब वो किसके पास जाएगा, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास जाएगा। और इन दोनों स्टेप्स पे, दोनों स्टेजेस पे दोनों बंदों के पास अपनी अथॉरिटी है, प्रिविलेज है, चाहे वो उस बिल को या फिर उस एक्ट को हाँ करें, चाहे वो उसको रिजेक्ट कर सकते हैं, चाहे एसेंट दें, चाहे उसको रिजेक्ट करें। तो यहाँ पर भी उन्होंने प्रॉपर स्टेप्स लगाए, प्रॉपर चेक्स एंड बैलेंसेस लगाए, ताकि जो पावर्स हैं प्रोविंसेस के पास वो अनचेक्ड ना रहें। तो dyarchy was introduced in the provinces. क्या एम था? To give responsibility to the popular representatives and to meet the continuous of political backwardness and administrative experience in the Indian hand. तो यहाँ पर प्रोविंसेस के अंदर जैसे मैंने आपको बताया दो तरह के लिस्ट है, एक तो है ट्रांसफर्ड लिस्ट और दूसरी है रिजर्व लिस्ट। ये जो ट्रांसफर लिस्ट है वो इंडियन हैंड्स के अंदर है और जो रिजर्व लिस्ट है वो है ब्रिटिश हैंड के अंदर। In this way the provincial government was divided into two halves. The governor and his executive council administered the reserve list, जैसे मैंने अभी आपको पहले बता के हटा हूँ, while the governor along with his ministers administered the transfer list. जब वो रिजर्व लिस्ट के अंदर अपने रूल्स बनाएंगे तब वहां पर they are not accountable to the house, और जब वो ट्रांसफर्ड लिस्ट के अंदर अपने रूल्स बनाएंगे they are accountable to the house. ये बेसिक प्रोविजन है जो आपको ध्यान में रखनी है, वही यहाँ पर चीज़ों को एक्सप्लेन किया गया है। Transfer list national building subjects है इसमें, जैसे कि local self government, health, education, ये सारा कुछ ट्रांसफर लिस्ट में होगा क्योंकि इंडियन हैंड्स में देना है। एंड यहाँ पर जो भी रूल्स बनेंगे, जितना भी गवर्नर जनरल अपने एग्जीक्यूटिव काउंसिल या फिर मेंबर्स के साथ बैठेगा वो अकाउंटेबल टू द हाउस है। These were to be <coughs> sorry these were to be administered by governor acting with ministers appointed by him from among the elected members of the legislature and who were responsible to the legislator. And then अगर हम रिजर्व लिस्ट की बात करें, इसमें कौन कौन से हैं? Land revenue, police, justice, printing presses etcetera. तो ये दोनों लिस्टों के बारे में भी आपको थोड़ा बहुत अंदाजा होना चाहिए कि क्या क्या है। जैसे एजुकेशन की बात करें तो वो बेसिक है, ट्रांसफर के अंदर आएगा, पर पुलिस की बात करें, इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है प्रोविंसेस का, तो वो रिजर्व के अंदर आएगा। जब इनके ऊपर रूल बनाना है, they were to be administered by governor with the help of member of the executive council who were to be nominated by him, basic है, and who were not responsible to the legislator, क्योंकि उन्होंने अपने हिसाब से बनाना है, लेजिस्लेटर के हिसाब से नहीं। तो ये बेसिक है जो कि आप ध्यान में रखेंगे। देन जो बाकी चीज़ें हैं, जो बाकी इंपॉर्टेंट प्रोविजंस है, उसको भी एक बार देख लीजिए कि ये जो 1919 का एक्ट था वो सिर्फ एट प्रोविंसेस के ऊपर लागू था, पूरे कॉलोनियल इंडिया के ऊपर लागू नहीं था। वो एट प्रोविंसेस कौन कौन से हैं? Bengal, Madras, Bombay, UP, Punjab, Bihar, Orissa and central provinces. और अगर हम बर्मा और नॉर्दर्न वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंसेस की बात करें, वो 1923 में इस एक्ट को वहाँ पर लागू किया गया। अगर इस पूरे एक्ट की बात करें तो the franchise was extremely narrow and only 5% of the people got the right to vote. Women were not given the right to vote और टू कंटेस्ट इलेक्शंस। ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आप ध्यान में रखेंगे। एंड फिर इस एक्ट के लागू होने के बाद एक कमेटी बिठाई गई थी जिसका नाम है मुदिमन कमेटी, जो कि बिठाई गई थी किसके लिए कि ये जो डायआर्की हमने इंट्रोड्यूस की है इंडिया के अंदर कि सर्टेन सब्जेक्ट्स को डिवाइड किया गया है, दो लिस्टें बनाई गई हैं, क्या वो काम सही से कर पा रही है, क्या इंडिया के अंदर तरक्की आ रही है। So this Muddiman report was based for was working for the analysis of dyarchy. ये लक्ष्मीकांत के अंदर ये जो इंपॉर्टेंट प्रोविजन है ये नहीं दी गई, तो प्लीज़ इसको ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पर मैं आशा करता हूँ कि 1919 का एक्ट आपको ध्यान में समझ में आ गया होगा किस हिसाब से पहले सबसे बड़े लेवल के ऊपर डिवीजन की गई between the central list and the provincial list, and फिर उसके अंदर भी प्रोविंशियल लिस्ट के अंदर भी दो तरह की लिस्टें बनाई गई हैं, एक तो है ट्रांसफर्ड लिस्ट और फिर है रिजर्व्ड लिस्ट। अगर हम ट्रांसफर लिस्ट की बात करें तो इनमें वो सब्जेक्ट्स हैं जो कि बेसिक इंपॉर्टेंस के हैं, सोशल इंपॉर्टेंस के हैं, जैसे कि हेल्थ, एजुकेशन। यहाँ पर governor along with his council, council में वो बंदे हैं जो कि लेजिस्लेटर में ही बंदे चुने गए हैं, which are selected by the governor only. इसके अंदर they are responsible to the house. And इसके अंदर है पुलिस, लैंड रेवेन्यू। यहाँ पर governor along with his council is not responsible to the house. ये ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको इस पूरे एक्ट में समझनी है। तो सबसे पहली बार इस एक्ट के अंदर preamble आया गया, उसके अलावा प्रोविंशियल ऑटोनॉमी दी गई, डायआर्की को इंट्रोड्यूस किया गया। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो कि आप ध्यान में रखेंगे। तो मैं आशा करता हूँ इन 23 मिनटों के बाद आपको ये पूरा एक्ट समझ में आ गया होगा। आपने पिछले सारे एक्ट भी देखे होंगे स्टार्टिंग फ्रॉम द 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के साथ, क्योंकि मैं चाहता हूँ ये जो एक्ट का सारा सिलसिला है ये आपको सबसे ईजी लगे, क्योंकि अभी तक ये सबसे मुश्किल लगता है सारे बच्चों को याद करने में। अगर आसानी से समझेंगे, अगर फ्लो में पढ़ेंगे, कॉन्टीन्यूटी में पढ़ेंगे, तो चीज़ें बहुत ही लॉजिकल हैं हिस्ट्री के अंदर भी। तो मैं आशा करता हूँ आपको आज का यह लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर आप लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, कमेंट करके अपनी रिएक्शन देंगे कि आपको किस हिसाब से लगा, तो मेरे को अपने काम को और ज़्यादा इम्प्रूव करने में काफ़ी सहायता होगी और मेरे को समझ में आएगा कि किस हिसाब से मैं और ज़्यादा काम कर सकता हूँ आप सबके लिए। जैसे कि आपको पता है कि अब 1990 तक हम पहुँच चुके हैं, फिर 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आएगा, देन 1947 का। इसी के साथ हमारी ये सीरीज़ कंक्लूड हो जाएगी। तो आप अपने सजेशंस भी दे सकते हैं कि अगली जो सीरीज़ मैं शुरू करना चाहूँगा वो किस मुद्दे के ऊपर करूँ, ताकि Prelims को लेके आपकी और ज़्यादा बेहतर तैयारी हो सके। So this was all from my side. Thank you so very much.